आज हम लोग करेंगे Writesonic का डिटेल्ड review 2023 के लिए। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। एआई राइटिंग आजकल काफ़ी ट्रेंड में है एंड मैंने बहुत सारे एआई राइटर्स का review भी किया है और आगे भी करने वाला हूँ। Writesonic is one of the AI writers out there. तो आज हम लोग देखेंगे कि जो इनके सब्सक्रिप्शन प्लान्स हैं क्या वो लेना वर्थ इट है कि नहीं, किनको लेने चाहिए, क्या उसके प्रोज है, क्या एडवांटेज है, क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट लगा है मुझे, क्या चीज़ें हैं जो इनको एज दे सकती है, सब कुछ आज के इस वीडियो में। Writesonic कंपनी की बात करूं तो इसको फाउंड किया गया था 2020 में। समन्यु गर्ग ने इसको फाउंड किया है, मतलब इंडियन ओरिजिन बेस्ड ही यहाँ पर इसकी फाउंडेशन है। अगर मैं अपने प्लान के बारे में बात करूं तो मेरे पास इनका लॉन्ग फॉर्म वाला प्लान है और मैंने प्रीमियम क्वालिटी में सारी टेस्टिंग करी है। And before I move on further मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि Writesonic ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से जाके परचेस करोगे तो I will get a commission without any extra cost to you. In fact यहाँ पर आपको 20% का एक्स्ट्रा ऑफ ही मिलेगा। तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो you can support me by using the links in the description section below and get some good discount as well. तो सीधे लॉग इन करते हैं। इंटरफेस के बारे में बात करूँ तो कुछ इस तरह का यहाँ पर आपको इंटरफेस दिखाई देता है। ये सारी टेम्पलेट्स हैं यहाँ पर जो आपको दिखेगी। And save files means history पहले क्या किया है, ये कुछ और भी ऑप्शन है, ये सब कुछ मैं आगे चल के डिस्कस करूंगा। शुरुआत करते हैं इसके लॉन्ग फॉर्म राइटर से, जो कि है AI article writer 4.0। Long form में यहाँ पर आपको तीन चार ऑप्शंस मिल जाते हैं। 3.0 भी है, अब ये पुराना हो चुका है, बेटर है 4.0 यूज़ करें। And then instant article writer है कि यहाँ पर आप सिर्फ टाइटल लिखोगे एंड then बाकी ये सब कुछ अपने आप से जनरेट कर देगा। मैं रिकमेंड करूँगा कि जो राइटर 4.0 हो उसी का यूज़ करो, क्योंकि यहाँ पर ये थोड़े आपसे इनपुट लेगा लेकिन आपको लॉन्ग फॉर्म कंटेंट अच्छा लिख के देगा। अब सीधे चलते हैं लॉन्ग फॉर्म के ऊपर। AI article writer 4.0 कुछ इस तरीके से रहेगा। सबसे पहले यहाँ पर आप लोग अपना टॉपिक डालोगे and then you will click search keywords. तो ये मैंने टॉपिक डाल दिया है हमारा coffee benefits and disadvantages, and ये कुछ हमारे पास कीवर्ड्स आ गए हैं। इसमें एक अच्छी बात यह है कि आपको एक ये रफ वॉल्यूम भी दे देता है एंड then keyword difficulty भी आपको शो कर देता है। तो मैंने यहाँ पर ये कुछ कीवर्ड सेलेक्ट कर लिए हैं। इसके बाद I will click next and then यहाँ से मुझे ये कीवर्ड्स आ जाएंगे एंड then ये कुछ आइडियाज़ मुझे जनरेट करके यहाँ पर दे देगा। जैसे इस कॉफ़ी फैटनिंग, मुझे इस आइडिया पे जाना है, health risk of coffee and is coffee really fattening. तो मैं फिर पहला वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड then इसके बाद ये मुझे एक आउटलाइन दे देगा बेस्ड ऑन द टॉपिक जो आपने सेलेक्ट किया है। अगेन यहाँ पर मैं पहला वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप लोग चाहें तो यहाँ से इंडिविजुअली भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि कौन कौन से आपको चाहिए कौन से नहीं चाहिए। मैं अभी for this purpose of this video मैं अभी फ़िलहाल ये वाला पूरा सिलेक्ट कर लेता हूँ। ओवरऑल मुझे इसका लॉन्ग फॉर्म कंटेंट राइटर अच्छा लगा है। अगर मैं इसके यहाँ पर टोटल वर्ड्स के बारे में बात करूँ तो इट इज़ 1100 वर्ड्स जो इसने मुझे यहाँ पे जनरेट करके दिए हैं। It is good, decent enough I think. Long form content के बाद अब इसके कुछ शॉर्ट टूल्स के बारे में बात कर लेते हैं। आर्टिकल्स एंड ब्लॉग्स में आपको ये सारे टूल्स मिल जाएंगे। तो वी हैव पैराग्राफ राइटर, मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा है। मैंने सिर्फ यहाँ पर इसको एक ही दिया, how ChatGPT is changing the game, and इसने मुझे पूरे अच्छे तरीके से वो एक्सपैंड करके दे दिया इन अ पैराग्राफ। देन इसमें कंटेंट रिफ्रेज है, that can rephrase your content, ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा है। उसके बाद यहाँ पर कुछ और भी टूल्स हैं जो मैंने डिस्कस करे हैं, सारे टूल्स आपको हमारे आर्टिकल पे मिल जाएंगे। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, तो अगर आपको इन टूल्स के बारे में और डिटेल में जानना है तो आप लोग ये वाला ब्लॉग पोस्ट जाके देख सकते हैं। इसमें आपको सारे एग्जाम्पल्स और एग्जाम्पल्स, डिफरेंट तरह के एग्जाम्पल्स आपको इस ब्लॉग पोस्ट में मिल जाएंगे। अभी फिलहाल मैं मेन मेन जितने टूल्स हैं उसको कवर कर लेता हूँ। Then we have ads and marketing. यहाँ पर आपको Facebook ad, LinkedIn ads, ad copy अगर आपको जनरेट करनी है तो उसके टूल्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। मैंने फेसबुक एड्स यूज़ करके देखा है, लाइटनिंग ब्लॉग कोर्स, यहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन दे दिया, ओकेजन बता दिया, प्रमोशन बता दिया, and then this is the ad copy that I got and it is good, it's looking good. Facebook ad copy इसने अच्छे से दी है मुझे। Then I tried with Google ads. Google ads में मैंने ऑलमोस्ट सेम क्वेरी डाली है एंड गूगल एड्स का डिसेंट सा है, कुछ मुझे खास नहीं लगा है गूगल एड्स का, काफ़ी बेसिक सा है, but apart from that Facebook ad was really good. इसके बाद app and S M S notification है कि बहुत बार आपको अगर कुछ नोटिफिकेशंस भेजने हो तो जैसे मैंने कहा कि मुझे ब्लैक फ्राइडे का नोटिफिकेशन भेजना है तो उसने ये मुझे कुछ दे दिए। It is good, it looks nice. मैं इसको नोटिफिकेशन या ईमेल्स में भी यूज़ कर सकता हूँ। Now let's talk about general writing section. यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे टूल्स देखने को मिल जाएंगे। जो मेन टूल्स है I will cover that. ChatSonic मैं आपको आखिर में बताऊंगा कि क्या चैट सोनिक है और क्या ये सही में अच्छा है कि नहीं है। सबसे पहले हम लोग देखते हैं इसके सेंटेंस एक्सपैंडर पे। Content rephrase we have already covered. Sentence expander मैंने सिर्फ ये कहा कि एन एफ टी ज़्यादा फ्यूचर, मुझे इसके बारे में लिख के दो, एंड इसने काफ़ी अच्छी तरीके से मुझे लिख के दिया है। तीनों की यहाँ पे क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। देन इसमें you will find Quora answers as well. मैं जैसे बहुत अच्छा नहीं हूँ राइटिंग कॉन्टेंट में, तो ये मैंने एक क्वेश्चन लिखा, ठीक है, एक ये क्वेश्चन है, मैंने इसका आंसर दिया एक बहुत ही बेसिक सी लैंग्वेज में कि अगर ठीक है, अगर आपको बजट ट्रैवल करना है तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करो, टैप वाटर यूज़ करो, प्री बुक कर लो, लोकल रेस्टोरेंट्स। एंड इसने ये मुझे काफ़ी अच्छी तरीके से प्रोफेशनली लिख के दे दिया है, जिसको मैं डायरेक्टली यूज़ कर सकता हूँ ऑन कोरा, और ये ओरिजिनल है और इस पर मेरी ओपिनियंस भी है। बहुत अच्छा लगा है मुझे ये वाला tool. So if you are someone जो कोरा पे जाना चाहता है तो वो इसका यूज़ करके काफ़ी ईजीली जा सकते हैं। देन इसमें जो मुझे इंटरेस्टिंग लगा है वो है कंटेंट शॉर्टनर, कि if you want to short some content, जैसे ये है, ये मैंने अपने ही ब्लॉग में से लिया है, पहले के दो पैराग्राफ है ये इंट्रो के कि वीपीएन क्या होता है, एंड उसने इस पैरा को कितने ईजीली और कितने अच्छे से शॉर्ट में करके दिया है। प्लस जो इसका मेन क्रक्स है that is still there in this para, जो शॉर्ट पैरा जो इसने करके दिया है। तो I am really impressed by this. Next is questions. अगर मुझे कुछ एंगेजिंग क्वेश्चंस चाहिए फ्रॉम सम पैराज, जैसे ये एक पैराग्राफ है वीपीएन का, अगेन मैंने सेम एग्जांपल लिया है। So if I am having a paragraph या फिर आर्टिकल जिसके लिए मुझे एफएक्यू चाहिए, मैं यहाँ पर सिंपली डाल दूंगा एंड देन इसमें से वो मुझे कुछ अच्छे खासे एफएक्यू जनरेट करके दे देगा that I can include in my FAQ sections. Next जो इसमें से मुझे अच्छा लगा है वो है ईमेल। ईमेल में मैंने काफ़ी सिंपल से इसको इंस्ट्रक्शन दिए हैं, कौन उसका रिसिपिएंट है, क्या पोजीशन है, क्या डिस्क्रिप्शन है। एंड जैसे मैंने ये, ये मुझे उसने ईमेल दिया है एंड कुछ इसने यहाँ पे गलती भी कर दी है, जैसे मुझे पोजीशन इसने ये बता दिया कि मैं एचआर टीम से हूँ, बल्कि मुझे एचआर टीम को लिखना था, तो ये यहाँ पर थोड़ी सी माइनर मिस्टेक हुई है, बट अपार्ट फ्रॉम दैट इसने ईमेल्स अच्छे तरीके से लिख के दिए हैं। एंड यहाँ पर वर्ड काउंट भी काफ़ी ज़्यादा इसने लिमिट दे के रखी है, तो I can be more descriptive कि मुझे क्या चाहिए और उस हिसाब से मुझे अच्छे खासे ईमेल्स लिख के दे सकता है। देन जो हमारे पास नेक्स्ट सेगमेंट है विच इज़ ई कॉमर्स। यहाँ पर हमारे पास चार पाँच ऑप्शंस हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन के बारे में। तो यहाँ पर मैंने सर्विस नेम डाल दिया है, मेरी खुद की क्लाउड स्टोरेज है एंड देन हम लोग ट्वेंटी जी बी प्रोवाइड कर रहे हैं, इंक्रिप्शन है, इसके ऊपर मैंने कहा है कि लिख के दो अच्छा सा description and it is a decent enough description, I think it's nice. Then जो इसमें मैंने अगला टूल यूज़ किया है that is Amazon product description. तो ये मैंने एक प्रोडक्ट डाला है, ब्लेंडर मग है, ये चीज़ कुछ इसके मैंने फीचर्स डाल दिए और जिसमें जो डिस्क्रिप्शन लिख के दिया है मेरे हिसाब से इट इज़ वेरी बेसिक, कुछ इसमें ज़्यादा मुझे इंटरेस्टिंग नहीं लगा है एंड ये वाले टूल ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है in my opinion. Now let's go to social media. Social media में इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शंस दे के रखे हैं, बहुत सारे इसमें डिफरेंट वेराइटीज़ भी है हमारे पास। सबसे पहले हम लोग चलते हैं ट्विटर थ्रेड के ऊपर। ट्विटर थ्रेड पे मैंने कहा कि मुझे लिख के दो आप सोलो ट्रैवल टिप्स, और कुछ नहीं कहा मैंने, एंड देन इसने एक अच्छा खासा मुझे थ्रेड बना के दे दिया है। तो आजकल ट्विटर, ट्विटर थ्रेड्स काफ़ी वर्क कर रहे हैं, तो you can use this one. And then we have LinkedIn post. LinkedIn is another social media जो आजकल काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। तो लिंक्डइन पे मैंने इसको इंस्ट्रक्ट किए हैं, सिर्फ एक ही लाइन लिखी है, बहुत ज़्यादा नहीं लिखा है, एंड इसने अच्छा खासा लिख के दे दिया है for LinkedIn. I think it's a good one, professional language में इसने लिख के दिया है लिंक्डइन के लिए, this will work. Next is Instagram का कैप्शन, मैंने कहा है picture on the beach at sunset, तो इसने अच्छे ऑप्शंस दे दिए मुझे। एंड देन टोन चेंज करने के भी मेरे पास यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑप्शन है कि मैं चाहूँ तो मैं इसको बोल सकता हूँ कि फ़नी में मुझे लिख के दो, एंड देन ये मुझे फ़नी कैप्शंस यहाँ से लिख के दे देगा। Then we have YouTube descriptions. तो ये मेरा एक वीडियो था चैट जीपीटी का जो मैंने वीडियो बनाया था, इसका मैंने बोला कि मुझे आप डिस्क्रिप्शन लिख के दो, ये कीवर्ड्स को इंक्लूड करो, and it is good, I can use it in my video description. Then coming on to website copy, यहाँ पर हमारे पास कुछ अच्छे ऑप्शंस देके रखे हैं। जो मुझे इसमें सबसे अच्छा लगा है दैट इज लैंडिंग पेजेस। मैं दिखाता हूँ लैंडिंग पेजेस आपको। यहाँ पर आपको नाम डाल देना जो भी आपका प्रोजेक्ट है। मैंने यहाँ पर डाला है कोमा। डिस्क्रिप्शन में ब्रांड है स्पोर्ट्स वेयर की, एक्टिव, और जिनको स्टाइलिश लुक है वो लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। न्यूएस्ट ट्रेंड्स है इसके फीचर्स में, अच्छी क्वालिटी है, and style your life with new fashion, basic सी चीज़ें हैं। Let's click on generate, and इसने ये मुझे एक कॉपी जनरेट करके दे दी है। कॉपी के साथ इसने मुझे पूरे पेज भी जनरेट करके दे दिया है। एक्चुअल में ये मुझे इसकी सबसे अच्छी बात लगी है कि एक्चुअल में कैसा दिखेगा भी आपको, कि ये आपकी मेन हेडलाइन आ जाएगी, देन उसमें जो आप लोग, अ, टाइट, अ, डिस्क्रिप्शन यूज़ करोगे ये, वो ये रहेगा, किस तरीके से दिखेगा।
और ठीक है, ये आपका मेन बटन आ गया है एंड देन ये अगेन बेसिक सी चीज़ें आ गई हैं कि कहाँ कहाँ पे फीचर हुए हो, वो सारी चीज़ें हम लोग डाल सकते हैं। ये कुछ डिस्क्रिप्शन आ गए हैं, ये फीचर्स को उसने ऐसे बता दिया है कि बेसिकली फीचर्स को बेनिफिट्स में कन्वर्ट करके पूरा लैंडिंग पेज इसने आपका तैयार करके बता दिया है and it looks good. Plus ये जो लैंडिंग पेज है you can download it as well. जो दिख रहा है share your document, you can download it as a text form, या फिर जो इसका एच टी एम एल कोड है उसको भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो एंड देन अपने एडिटर को दे सकते हो कि आप इसी कोड में बेसिक से एडिट कर दो एंड रिलीज इट। और इसमें आपको कुछ और वेरिएशन भी मिल जाते हैं, जैसे सेकेंड वेरिएशन इसका ये रहा, डिज़ाइन सेम ही रहेगी बट जो आपका टेक्स्ट है, कॉपी है, वो चेंज हो जाएगी। इसके बाद जो मुझे अच्छा लगा है वो है कॉल टू एक्शन, ये भी अच्छा है, मतलब डिसेंट है, बहुत ज़्यादा इसने मुझे कुछ एकदम आउट ऑफ द बॉक्स नहीं दिया है, लेकिन ठीक है, you can use it. Call to action looks good. फिर फीचर्स टू बेनिफिट है, जैसे यहाँ पर ये मैंने फीचर्स लिखे थे, इसने मुझे यहाँ पे बेनिफिट में कन्वर्ट करके दे दिए हैं। उसी तरीके से I can write some features here, fast cloud storage, and जो इसने मुझे यहाँ पर दिए हैं वो ठीक ठाक से दिए हैं, शायद से मैंने ज़्यादा अच्छे से इसको यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं किया है, but I am not very impressed by this one. So अब अगर मैं इन सारे टूल्स को सम अप करूँ मेरी ओपिनियन में, तो सोशल मीडिया अच्छा है, वेबसाइट कॉपी के लैंडिंग पेजेस अच्छे हैं, ई कॉमर्स के लिए कुछ ज़्यादा अच्छा इसने मुझे आउटपुट नहीं दिया है, आर्टिकल्स के लिए लॉन्ग फॉर्म के लिए काफ़ी अच्छा है, लॉन्ग फॉर्म इसने मुझे अच्छा दिया था, एड्स के लिए फेसबुक एड्स अच्छे थे, बाकी कुछ बाकी एवरेज थे मेरे हिसाब से। जनरल राइटिंग इनकी अच्छी थी, कोरा आंसर्स बहुत अच्छे हैं और बाकी overall general writing was good. Now अब कुछ चीज़ें जो मैं आपको बताता हूँ इसमें से जो मुझे अलग लगी है और अच्छी लगी है। सबसे पहले यहाँ पर जो इनका डॉक्यूमेंटेशन है वो काफ़ी मुझे अच्छा लगा है। दिस इज़ द डॉक्यूमेंटेशन, काफ़ी डिटेल्ड है, हर चीज़ का इन्होंने, हर टूल का इन्होंने डॉक्यूमेंटेशन दिया है। एंड इसमें एक और ख़ास बात ये भी है कि इन्होंने एग्जाम्पल्स भी दिए हैं दैट यू कैन यूज़. तो एग्जाम्पल से एक आपको नैरेटिव मिल जाता है कि अब आगे मुझे इसको कैसे यूज़ करना है, एक आपको गाइड मिल जाती है बेसिकली। तो एक नहीं, दो तीन एग्जाम्पल्स उन्होंने दिए हैं एंड देन उसका बताया कि उसका आउटपुट भी कैसा आएगा। तो ये चीज़ मुझे इसकी काफ़ी अच्छी लगी है। सेकंड जो मुझे इसमें अच्छा लगा है वो है इसके share functionality. Let's see this one, ये मेरा लैंडिंग पेज है। अब मैं इसको यहाँ पे शेयर करता हूँ तो शेयर में मेरे पास एक पब्लिक लिंक भी आ जाएगा। अब अगर किसी के पास Writesonic का अकाउंट नहीं है, मुझे इसको ये शेयर करना है, तो ये मैंने इनकॉग्निटो खोला है, इस पर मैं लॉग्ड इन नहीं हूँ, and that person can see it. ये रहा, कोई एड्स नहीं, कोई ज़्यादा ब्रांडिंग नहीं है, उसको सीधे सीधे यहाँ पर ये पेज दिख जाएगा। और ये सिर्फ इसी के लिए नहीं है, जो दूसरी चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल ये कॉल टू आउटपुट मुझे शेयर करना है, I can use a public link here as well, copy public link, या फिर मैं इसको एक्सपोर्ट भी कर सकता हूँ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या पीडीएफ में। एंड लॉन्ग फॉर्म कंटेंट में भी सेम ऐसा ही रहेगा।
एंड देन वो सामने वाला यूज़र देख सकता है इसको। तो ये जो शेयर की फंक्शनैलिटी है ये मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। देन यहाँ पर आपको मिलता है make your own A I. What is this? यहाँ पर आप लोगों को कुछ कॉन्टेक्स्ट देना पड़ेगा, कुछ भी आप लोग इसको बता सकते हो, कोई न्यूज़ क्लिप्स है या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन इसको यहाँ पर आप लोग बेसिकली दे सकते हो। एंड देन उसके बाद बोल सकते हो इसको कि आप उस इन्फॉर्मेशन का क्या करना है, क्या उससे कोई स्टोरी बनानी है, या if you want you can generate question answers from here, या उसको ट्विस्ट करना है या उसमें सस्पेंस लाना है। तो if you want to be creative तब आप लोग इसका यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट है इसमें चैट सोनिक। चैट सोनिक इनका एक चैट जीपीटी का वर्जन है। चैट जीपीटी क्या है उसके लिए मैं वीडियो बना चुका हूँ, आपको आई बटन पे मिल जाएगा। अभी मैं बात करता हूँ चैट सोनिक की। तो ये कॉन्वर्सेशनल बॉट है। अब मुझे ये इतना अच्छा नहीं लगा है। मैंने यहाँ पर इससे कुछ क्वेश्चन पूछे थे आईफोन 13 वर्सेस आईफोन 14। तो यहाँ पर मैंने गूगल डेटा भी यूज़ करने को बोला है इसको एंड इसने मुझे बेसिक सी इन्फॉर्मेशन दे दी है। I am not very impress by it but ठीक है। देन मैंने उसको कहा कि मुझे एक स्क्रिप्ट लिख के दो इसी के रिलेटेड, और स्क्रिप्ट ने मुझे बस उसने एक लाइन लिख के दी है, उसके बाद कुछ नहीं आया है। एंड आई डोंट नो ये अभी ग्लिच है कि क्या है, बट अभी फ़िलहाल मुझे इसके अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिल रही है। देन मुझे, मैंने कहा कि मुझे ईमेल लिख के दो, ईमेल भी मेरे पास सिर्फ एक लाइन आई है। तो आई डोंट नो ये मुझे ग्लिच दे रहा है या जो भी प्रॉब्लम है। इसके बाद मैंने कहा कि मुझे एक, अ, जावा में कोड लिख के दो फॉर अ टाइमर ऐप, और उसने मुझे कोई कोड नहीं लिख के दिया, उसने सिर्फ मुझे इंस्ट्रक्ट कर दिया है। तो चैट जीपीटी ज़्यादा अच्छा है at present. Writesonic is nowhere near that in my opinion right now. इसमें काफ़ी सारे ग्लिचेस हैं राइट नाउ। देन इनके पास है फोटोसोनिक। फोटोसोनिक में आपको यहाँ पर एक इमेज देनी पड़ेगी एंड देन वो उसका आपको आउटपुट जनरेट करके देगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं उसको बोलूँगा Taj Mahal in neon colours comma cyberpunk, तो वो मुझे कुछ इस तरीके का आउटपुट जनरेट करके देगा, इस तरह की इमेज। तो ये सारे चीज़ें हैं जो इसमें आ चुकी हैं, बट इसके 100 प्रीमियम वर्ड्स यूज़ होंगे और आपको एक जनरेशन में दो इमेजेस मिलेगी। तो मेरे हिसाब से थोड़ा ज़्यादा वर्ड्स ये यूज़ कर रहा है। दूसरे टूल्स है जिसका आप लोग यूज़ कर सकते हो, कैनवा में भी ये फीचर आ चुका है, तो you can use other tools for this feature in my opinion. Next जो इसके पास फीचर है दैट इज़ बल्क अपलोड। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। यहाँ पर मैं बल्क में अपलोड कर सकता हूँ एंड देन उसका मुझे बल्क में डेटा मिल जाएगा, मुझे बार बार चीज़ें एंटर करने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जो भी चीज़ें चाहिए, जैसे अगर आपको चाहिए यहाँ पर यूट्यूब आइडियाज़, तो यहाँ से इसकी आपको टेम्पलेट को डाउनलोड कर देना है एंड देन उस टेम्पलेट का यूज़ करके आपको फिल करना है। ये चीज़ें आपको फिल करनी है कि वीडियो टॉपिक क्या रहेगा एंड देन सेकंड में आपको फिल करना है कि उसका सर्च क्या रहेगा, सर्च टर्म क्या रहेगा and then tone of voice क्या रहेगा। ये आपको यहाँ पे फिल करके ये सारी चीज़ें एक्सेल, एक्सेल में आपको अपलोड कर देना है एंड देन अपलोड के बाद आपको इसका आउटपुट मिल जाएगा।
For example this is the output that I got. मैंने ये सारी चीज़ें डाल दी एंड ये मुझे इसने आउटपुट दे दिया है। तो बल्क प्रोसेसिंग में अगर आपको चाहिए, अगर आप लोग बहुत सारे क्लाइंट्स का भी काम कर रहे हो एक साथ, maybe this can be helpful for you. फिर इंटीग्रेशंस में आपका जेपियर का इंटीग्रेशन है एंड सर्फर एसईओ का भी इंटीग्रेशन मिल जाता है। अगर आपका सर्फर एसईओ का पेड प्लान है तो you can integrate both of these tools together. अब इसके प्राइसिंग के बारे में बात करूं तो आप लोगों को जाना है मेरे नीचे दिए गए लिंक पे go dot Kripesh Advani dot com slash writesonic and यहाँ पर जो इसकी प्राइसिंग है आपको सिर्फ एक ही प्राइसिंग देखने को मिलेगी। बेसिकली एक इनका फ्री ट्रायल है and then long form content है। इसमें जो प्राइसिंग है प्रीमियम वर्ड्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे nineteen thousand words for dollar twelve, जो कि मेरे ओपिनियन में अच्छी प्राइस पॉइंट पे भी आ रहा है। And then if you want to increase your words तो आप लोग वर्ड्स इंक्रीज कर सकते हो एंड देन वर्ड्स के साथ यहाँ पर यूजर्स भी बढ़ जाएंगे। And if you don't want premium quality तो आप इसकी क्वालिटी चेंज करके अपनी जो वर्ड काउंट है उसको भी बढ़ा सकते हो। तो आपको डॉलर ट्वेल्व में नाइन्टी फाइव थाउजेंड वर्ड्स मिल जाएंगे, लेकिन वो इतने अच्छी क्वालिटी के नहीं रहेंगे इनके हिसाब से। And then if you go and buy through my link तो मेरे पास आप लोगों के लिए एक डिस्काउंट कूपन कोड भी है जिससे आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा on top of their existing discounts. आपको यूज़ करना है coupon code K R I P twenty and you can get twenty percent off on their regular prices. Now अब अगर मैं इसके कुछ एडवांटेजेस के बारे में बात करूं तो इसका यूजर इंटरफेस मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, काफ़ी क्लीन है, डॉक्यूमेंटेशंस काफ़ी अच्छे से दिए हैं, share functionality is very good, जो रेट ऑफ डेवलपमेंट है वो काफ़ी अच्छा है। मैं Writesonic को फॉलो कर रहा हूँ सिंस देयर ऐप सुमो टाइम, जब ये ऐप सुमो पर लॉन्च हुआ था उसके बाद से मैं इसको कॉन्स्टेंटली फॉलो कर रहा हूँ एंड जो भी डेवलपमेंट हुए हैं अभी तक वो काफ़ी अच्छे से हुए हैं। प्राइसिंग अफोर्डेबल है, इंटीग्रेशंस काफ़ी अच्छे हैं और जो यूज़ केसेस हैं उसकी भी काफ़ी सारी वेराइटी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अब अगर कुछ कॉन्स के बारे में बात करूँ तो टोन सेटिंग यहाँ पर लिमिटेड है कुछ कुछ यूज़ केसेस के लिए। कुछ यूज़ केसेस के लिए अच्छी खासी टोन फंक्शनैलिटी है, लेकिन कुछ यूज़ केसेस के लिए लिमिटेड टोन सेटिंग्स हैं। Now coming on to the bottom line, अगर आपको लिमिटेड वर्ड्स चाहिए पर मंथ, जैसे ट्वेल्व थाउजेंड या फिफ्टी थाउजेंड या यू हैव आइडिया कि मुझे इतने ही वर्ड्स लगेंगे पर मंथ, तो जो इनकी प्राइसिंग है वो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी है। User interface and output long form content के लिए काफ़ी अच्छा है in my opinion and in my experience. कुछ यूज़ केसेस हैं जहाँ पर आपको अच्छा आउटपुट नहीं मिलेगा, but apart from that it's a very good tool for the price point it is coming at. लेकिन if you want unlimited words तो फिर कॉपी डॉट ए आई या स्केल नट एक बेटर ऑप्शन रह सकते हैं। उन दोनों का भी review मैं इस चैनल पे जल्दी ले आऊँगा। I am already using them, so stay tuned for that. और अगर अभी तक का आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप जरूर दीजिएगा। Thank you so much for watching. I will see you guys in the next one. Good bye.